नमस्कार, जोहार। nayidishayein में मैं कीर्ति चौहान आपका स्वागत करती हूँ। आज पूरा विश्व एक डेवलपमेंट की रेस में भाग रहा है और इस दौड़ में हमारा भारतवर्ष कहीं भी पीछे नहीं है। पर इस दौड़ में आगे आने के लिए हमने जो मूल चुकाया है वो है प्रदूषण का। अगर हम एयर हजार्डियस इंडेक्स की बात करें तो भारतवर्ष का स्थान आठवां आता है पूरे विश्व भर में। ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट अलग-अलग तरीके के स्कीम्स, अलग-अलग तरीके की आ, काम करते ही रहती है इस विषय पर। पर कई लोग हैं, कई संस्थान हैं जो इस विषय पर इंडिविजुअल लेवल पर काम कर रहे हैं। आज हम एक ऐसी ही शख्सियत से बात करने वाले हैं जो कि झारखंड राज्य में पर्यावरण संरक्षण को लेकर के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं अपने स्टूडियो में स्वागत करना चाहूँगी कृष्ण गोपालका जी का। नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार, जोहार, धन्यवाद।
सर अ, सबसे पहले तो हम अगर पोल्यूशन की बात करें और उसमें आपका जो योगदान है उस पर बात करें, उससे पहले जो आप काम करते हैं सर, आप गाँव में जाते हैं, वहाँ पर लोगों को आयुर्वेदिक प्लांट्स के मेडिसिनल वैल्यूज़ को समझाते हैं, उसके लिए आप तरह-तरह के ट्रेनिंग्स देते हैं। इसके अलावा आपने सेप्टिक टैंक्स बनवाए हैं और आपने बहुत सारे प्लांटेशन का काम किया है। तो सर ये जो एकल आरोग्य से आपका जुड़वा जुड़ाव है, इसकी शुरुआत कैसे हुई?
देखिए, मैं इस संस्था से करीब पंद्रह सालों से जुड़ा हुआ हूँ।
जी।
पहले हम रामगढ़ रहते थे।
जी।
रामगढ़ में एकल विद्यालय, ये एक एकल अभियान आरएसएस का ही विंग है, जिससे हमारा जुड़ाव हुआ।
जी। हम्म।
वहाँ मैं व्यवस्था प्रमुख था।
जी।
तो ये क्या था, पैरा टीचर स्कूल।
हम्म।
हर गांव में एक साक्षर आदमी जो सभी बच्चों को पढ़ाए, प्राइमरी शिक्षा दे, जिससे कम से कम बच्चों में इतना उत्साह रहे कि वो आगे स्कूलों में जाने लायक हो जाएं।
जी। जी।
तो ये हमने स्टार्ट किया। उसके लिए सभी सुविधाएं मुहैया कराते थे, कॉपी, किताब, जो टीचर होते थे उसकी सैलरी, सभी चीज़ का ध्यान रखते थे। और ऐसे करीब करीब हमने कई सौ गांव में इसे चालू किया।
हम्म।
लोगों ने भी इसमें भरपूर योगदान दिया और ये कार्यक्रम धीरे धीरे काफ़ी प्रचलित हो गया और कई नए लोग इसमें जुड़ गए।
हम्म। जी।
फिर हमारा ध्यान गया स्वास्थ्य पे, क्योंकि जहाँ काफ़ी लोग जुड़ गए वहाँ हमारा काम अब नहीं था।
हम्म। जी।
तो हम फिर रांची आ गए थे इसी दरमियान और रांची रहने लगे।
हम्म। जी।
फिर हमने देखा कि आरोग्य भवन में
हम्म।
एकल आरोग्य उस समय स्टार्ट हुआ और काफ़ी नए फेस पे था, तो वहाँ मैं जुड़ा।
जी। हम्म।
फिर मैंने उसके ट्रेजरर का कारोबार संभाला।
जी।
हम गांव-गांव गए, गांव-गांव जाके देखा कि गरीबी काफ़ी है, गंदगी काफ़ी है, लोगों को ज़रूरत है स्वास्थ्य की और लोगों को जानकारियाँ भी नहीं है कि भाई किस तरह इलाज कराएं, किस तरह हम कहाँ जाएं।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो हमने काफ़ी डॉक्टर्स की हमारी टीम थी जिन्होंने हेल्प किया।
जी।
हमारी एक संस्था जिसमें काफ़ी लोग जुड़े और जुड़ के फिर हमने इस काम को आगे बढ़ाया।
हम्म। जी सर। सर जो आपका ये पूरा प्रोसेस है जिसमें आप अभी बता रहे थे कि डॉक्टर्स भी जुड़े हुए हैं और फिर आप जाते हैं गांव में, वहाँ पर आप सेप्टिक टैंक्स बनवाते हैं या फिर प्लांटेशन करते हैं, जो ये पूरा प्रोसेस होता है सर, उसके बारे में जानना चाहेंगे।
देखिए, एकल आरोग्य ऐसा है कि इसमें हमारे मुख्य चार पांच डॉक्टर हैं और इसकी संस्थाएं काफ़ी जगह अब हो गई है।
हम्म। जी।
जिस समय शुरुआत मैंने किया था, रांची ही मुख्य संस्था हुई कर हुआ करती थी।
जी।
तो हम लोग गांव के लोगों को बुलाते हैं जिसमें लेडीज़ की ज़्यादा मतलब सहभागिता है, वो ज़्यादा आती हैं और उन्हें ट्रेनिंग देते हैं, उन्हें बेसिक चीज़ें बताते हैं कि ये बीमारी का ये इलाज होना चाहिए, इस तरह से हम लोगों को पेशेंट को देखना चाहिए।
हम्म। जी। जी। हम्म।
ज़रूरत पड़ने पे हमने टीम बनाई, बीस लोगों के ऊपर एक प्रमुख को दिया और वैसे ही बीस टीम के प्रमुख के ऊपर फिर एक प्रमुख को दिया।
जी। हम्म। अच्छा।
तो ये एक टीम ऐसी बनी कि वो बीस लोग एक आदमी को रिपोर्टिंग करते थे और वो एक आदमी फिर अपने सीनियर को रिपोर्टिंग करता था।
हम्म। जी।
और जहाँ कोई क्रिटिकल इलनेस होती थी हम उनकी व्यवस्था करते थे उन्हें रांची ला के इलाज कराने की भी।
हम्म। जी।
तो गांव से मैसेज आ जाते थे, उसके लिए हमारी टीम थी, वो वर्क करती थी।
हम्म।
संस्था बहुत डेडिकेटेड रूप में आगे बढ़ने लग गई।
हम्म।
फिर धीरे धीरे हमने उनको इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करने चालू किए, बीपी की मशीन, बाकी जन, जनरल मशीन है, ब्लड शुगर की मशीन, उसकी ट्रेनिंग देनी चालू की कि आप लोकल लेवल पे ही अपना बीपी, ब्लड शुगर और बाकी ऑक्सीजन, ये सब चीज़ें जो जनरल मशीन है उससे नाप लें।
जी।
फिर धीरे धीरे हमने उन्हें एक ऐप दिया, मोबाइल दिया, स्मार्टफोन सबको प्रोवाइड किए गए।
हम्म। हम्म।
स्मार्टफोन पे एक ऐप डाला गया, वो ऐप से वो रिपोर्टिंग कर पाते हैं।
जी।
ये तो हो गई बेसिक बुनियादी चीज़ें जो हमने मुहैया कराई, दवाइयाँ, बाकी चीज़ें जो उनकी ज़रूरत की चीज़ें थी आरोग्य को लेके। सबसे बड़ी बात क्या थी कि ग्रामीणों में काफ़ी उत्साह था, काफ़ी लोग जुड़ने लगे और काफ़ी बड़े पैमाने पे रांची में ट्रेनिंग होने लगी।
जी। हम्म। जी।
अब ये काम आया हमारे जब कोविड आया।
जी।
ये हमारी तैयारी पिछले सात आठ सालों से रेगुलर चल रही थी और हमारे साथ कई कई सौ लोग और कम से कम कई सौ गांव जुड़ चुके थे।
हम्म। जी।
जब कोविड आया तो हमने बड़ा रूप में प्रशिक्षण किया, बड़े रूप में लोगों को बुलाया, मास्क वगैरह का वितरण करवाया, काफ़ी लोगों की जान बचाने में हम सफल हो पाए।
जी। हम्म।
ये तो एक पार्ट रहा कि मेडिकल साइंस को हमने यूज़ किया।
हम्म।
दूसरी तरफ हमारे कुछ डॉक्टर्स थे जिनको आयुर्वेदिक का ज्ञान था, तो हमने आयुर्वेदिक प्लांट, उसका भी बहुत काफ़ी पहले से ही उसको लगाना, उसको उपयोग करना, उसके बारे में जानकारी देना चालू कर दिया था।
जी। हम्म। जी।
और कोविड ने इस बात को साक्ष्य कर दिया कि आयुर्वेदिक की क्या ताकत है।
जी।
हर आदमी आयुर्वेदिक की तरफ झुकाव हो गया, हर आदमी का।
तो अब ये मान के चलो जो काम हमने सात साल में किया वो रिज़ल्ट दिखाया।
जी।
तो हमारे मुहिम को बहुत अच्छी सफलता मिली और काफ़ी लोगों ने सहयोग किया।
सर अगर कुछ चैलेंजेस की बात करें, गाँव में एक्सेप्टेबिलिटी की बात करें, तो इस पूरे प्रोसेस में क्या-क्या चैलेंजेस आपको देखने के लिए मिला?
हम्म, हम्म। देखिए, चैलेंजेस ये था कि इतनी दूर जाना, इतनी दूर के लोगों का इलाज कराना, उनका भरोसा हम पे होना, वो टाइम लगता है और वो समय के साथ हो पाया।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
इस काम में हमने सालों दिए और धीरे धीरे लोग जुड़ते गए और जुड़ते गए और ऐसा जुड़े कि फिर वो कभी हमारे से अलग नहीं हुए।
जी।
हमारा कार्यक्रम आगे बढ़ता गया। एक बार सफलता के लिए हमें ज़रूर प्रयास करना पड़ा, मेहनत करनी पड़ी, बट फिर हम पीछे मुड़ के नहीं देखे।
हम्म।
फिर हमने काफ़ी और गांव-गांव जाके काम कराया, गांव-गांव जाके विजिट किए, वहाँ की गंदगी, वहाँ की बाकी चीज़ें, हर चीज़ पे हमने काम किया।
जी। अगर सर हम बात करें पर्यावरण संरक्षण की, तो हम एक बात कहते हैं कि हमें प्रकृति से क्या-क्या चीज़ है, तो हमें जल चाहिए प्रकृति से, वायु चाहिए, सॉइल चाहिए। तो सर अगर वायु की सबसे पहले बात करें तो वायु प्रदूषण को लेकर के क्या-क्या स्टेप्स हैं जो हम एज एन इंडिविजुअल ले सकते हैं प्रदूषण को कम करने के लिए?
देखिए, वायु प्रदूषण तभी होता है जब हम कोई चीज़ को जलाते हैं, चाहे वो इंडस्ट्री हो, घर हो, गाड़ी हो या कोई भी जगह हो।
हम्म। जी।
वायु में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सबसे ज़्यादा खराबी करता है।
हम्म। जी।
आज तो ये हो गया हर शहर हर जगह सरकार ने ही मीटर लगा दिए हैं कि आपके क्या लेवल हैं किस किस चीज़ों के।
हम्म। हम्म।
अब जैसे दिल्ली है, धुंधी छा जाती है।
हम्म। जी।
एक समय ऐसा आता है कि लोग मतलब परेशान हो पाते हैं और फिर काफ़ी तरह की बीमारियां आती हैं।
देख नहीं पाते हैं। जी। हम्म।
देखिए, सबसे बड़ा मेज़र है तो हम इसको रोकें,
हम्म।
क्योंकि उपाय तो बाद में होगा, पहले तो हमें फैलाना ही नहीं चाहिए।
हम्म।
हम जितना कम फैलाएंगे उतना आसानी से इस पे कंट्रोल कर पाएंगे।
जी।
प्रदूषण फैलाना बहुत ही आसान काम है।
हम्म।
ईंधन को ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करना, गाड़ियाँ अगर धुआं दे रही है उसको बंद कराना। इंडस्ट्री में आज देखा जाए तो पॉल्यूशन कंट्रोल के मेजर्स आ गए हैं, बड़ी बड़ी मतलब मशीनें आ गई है, उसको यूज़ करना, थोड़ा खर्च करना, थोड़ा स्मार्ट बनना और थोड़ा मैं ये बोलूँगा संयम रखना, इससे काफ़ी पॉल्यूशन कंट्रोल हो सकता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। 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 जी। एक मेजर तो सर ये भी है कि जब हम एयर पोल्यूशन की बात करते हैं तो ये ज़्यादातर पेट्रोल डीजल इनसे होने वाले जो स्मोक्स होते हैं उससे ही होता है।
सबसे
तो एक मेजर सर हम ये भी ले सकते हैं कि जो साइकिलिंग करें या पैदल चलें, तो उसके साथ एक प्रॉब्लम आती है कि सर साइकिलिंग के लिए फिर लेन कहाँ से लेकर के आए, ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। पर अगर हम वायु के बाद अगर बात करते हैं सर पानी की, तो sir rain water harvesting, sir ये एक बहुत अच्छा प्रोसेस है जिससे कि हम जो वाटर है वो अपने लिए तो कम से कम सेव कर ही सकते हैं। तो सर इस पे आपका क्या टेक है?
देखिए, सबसे पहले तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग रांची नगर निगम ने अनिवार्य कर दिया है और इस पर वो टैक्स में भी बेनिफिट दे रहे हैं।
हम्म, जी। अच्छा।
ये इसलिए किया गया है कि लोग इसके बारे में और जागरूक हों।
हम्म।
लोगों को जहाँ फ़ायदा दिखता है लोग उस काम को जल्दी करते हैं।
हम्म। जी।
तो हमारी सरकार इसके लिए काफ़ी ज़ोरों से लगी है।
हम्म।
इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, आपके छत पे जो पानी जाता है या जब बारिश होती है वो पूरा नाली के माध्यम से बाहर निकल जाता है।
हम्म। हम्म।
अगर उसे एक छोटा सा हम पिच बना के, एक छोटा सा होल बना के अगर उसको एक हार्वेस्ट करते हैं, मतलब धरती माँ को अगर वापस उस पानी को अगर हम एक तरह से दे देते हैं, वो पानी वापस धरती पे जाती है और वहाँ वाटर लेवल बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसका फ़ायदा हमें लॉन्ग रूप में मिलता है।
हम्म।
वाटर लेवल जब गर्मी में कम होता है तो जिस एरिया में ज़्यादा हार्वेस्टिंग हुई होती है उस एरिया का वाटर लेवल कम धीरे धीरे होता है और वो काफ़ी लेट तक मदद करता है।
जी। हम्म। अच्छा। हम्म।
और ये इतना छोटा प्रोसेस है, इसमें करने में बहुत बड़ा खर्च भी नहीं है। और उससे ज़्यादा तो आज रांची में आपको टैक्स का बेनिफिट ही सरकार दे रही है। तो मेरे को लगता है हर आदमी को करना चाहिए और हर घर में होना चाहिए।
जी। अगर सर हम झारखंड की बात करें तो क्योंकि झारखंड मूलतः आदिवासियों का है और यहाँ पर एक सामुदायिक चेतना है पर्यावरण को लेकर के, पर ये सिर्फ जंगलों तक ही ही सीमित या फिर गांवों तक ही क्यों सीमित रहे, ये शहरों में ये चेतना आने की कितनी ज़रूरत है?
हम्म। ज़रूरत भी है और चेतना है भी।
जी।
आज रांची शहर में बड़े बड़े पार्क बनाए जा रहे हैं, पौधे लगाए जा रहे हैं।
हम्म।
जगह जगह देखोगे आप I love Ranchi के जो बोर्ड लग रहे हैं उसमें प्लांट्स की पूरी ब्यूटीफुल ब्यूटिफिकेशन की जा रही है।
जी।
रांची शहर के आसपास इतनी नर्सरियां हैं कि अपने सोच नहीं सकते, और वो इसलिए क्योंकि पौधे बिक रहे हैं।
हम्म। जी।
हर आदमी के घर में आपको पॉट्स मिलेंगे और रांची का वेदर ऐसा है कि यहाँ अच्छे से अच्छे फ्लावर हो सकते हैं।
हम्म।
तो मेरे को लगता है कि लोगों की रुचि है, लोग पौधा लगाते हैं।
हम्म। जी।
और रांची शहर ऐसे भी ग्रीन सिटी है। अगर आप एच जाओगे, मोराबादी जाओगे, बाकी एरिया जाओगे तो रांची में काफ़ी पेड़ हैं बाकी शहरों की अपेक्षा।
हम्म। हम्म। जी।
और प्लस हमारे यहाँ जंगल झाड़ काफ़ी हैं।
हम्म।
प्लस अभी मेरे को लगता है जैसे आपने बोला चेतना, तो भाई हम तो ये देख रहे हैं कि आजकल लोगों ने गिफ्ट में भी पौधे देने चालू कर दिए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
लोग ट्री प्लांटेशन के बड़े बड़े प्रोजेक्ट ले रहे हैं।
हम्म।
हर क्लब, हर संस्था ट्री प्लांटेशन की तरफ झुकाव दे रहा है।
हम्म। जी।
लोग हजारों पेड़ लगा रहे हैं।
जी।
और मेरे को लगता है चेतना तो बढ़ रही है क्योंकि बच्चों को प्राइमरी शिक्षा ही दी जाती है कि ट्री प्लांटेशन करना चाहिए, ट्री से हमें क्या बेनिफिट है, तो उसका प्रभाव तो पड़ रहा है मैडम।
हम्म। हम्म। जी सर, आप बात कर रहे थे बच्चों को ही प्राइमरी शिक्षा देनी चाहिए और मुझे लगता है सर कि अगर किसी भी चीज़ को ना बहुत बड़े स्तर पर करना है ना तो उसके लिए सबसे पहले जो बच्चे हैं उनमें बदलाव करना चाहिए, क्योंकि वो आगे चल के हमारा समाज बनाने वाले हैं और उनके इस यंग एज में जो हम उनके माइंड में इनग्रेन करते हैं ना, कल को वो कहीं ना कहीं सबकॉन्शियसली भी उस चीज़ पर काम करते हैं।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है स्कूलों में कितनी जाग-, जागरूकता की ज़रूरत है पर्यावरण को लेकर के?
देखिए, अब तो ये सब्जेक्ट ही बन गया, environment.
जी। हम्म।
बच्चों को environment के बारे में बाकायदा पढ़ाया जा रहा है और प्राइमरी कक्षाओं से ही, थर्ड फोर्थ से ही देखोगे आप पढ़ाया जा रहा है।
हम्म।
ऑक्सीजन के लेयर्स, वाटर लेवल, कहाँ पे क्या होता है, पॉल्यूशन के क्या क्या क्राइटेरियाज हैं, सब बच्चों को बहुत माइन्यूटली पढ़ाया जा रहा है।
जी।
पर दिक्कत यह है कि वो एजुकेशन लेवल कितने बच्चों तक पहुँच पा रही है।
हम्म।
अच्छी स्कूलें तो सब पढ़ा रही, आज C B S E, I C S E, Jharkhand board या जो भी मेजर बोर्ड हैं वो सारे ही पढ़ा रहे हैं, कहीं भी उसमें कोई कमी नहीं है।
हम्म। जी।
और प्लस सबसे बड़े टीचर होते हैं घर में पेरेंट्स।
हम्म। हम्म।
जब वो बच्चों को इनके बारे में और जागरूक करेंगे तो इससे बच्चों पे प्रभाव आएगा।
जी। सर, अगर हम बात करें आपके समाज सेवी होने की, तो ना ही सिर्फ प्लांटेशन या फिर वाटर ये नेचुरल कंजर्वेशन की ओर ही आप काम करते हैं, इसके अलावा आप जब कोरोना काल था उस समय आपने राशन का वितरण किया है गरीबों में, इसके अलावा मास्क वगैरह का भी आप वितरण करते हैं। तो ये जो सोशल वर्क करने का जो कॉन्सेप्ट है आपके पास, ये सर इसके पीछे का रीज़न क्या है? क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आपके बचपन में जो आपको सिखाया जाता है या जो अपने घर में अपने पेरेंट्स से सीखते हैं, इन सब का बहुत प्रभाव पड़ता है। तो मैं जानना चाहूँगी कि आपका कैसा फैमिली बैकग्राउंड रहा है कि आपके माइंड में ये कॉन्सेप्ट है?
देखिए, हमारे एंसेस्टर्स माइंस ऑनर थे।
जी।
हमारी यहाँ माइंस हुआ करती थी जो नेशनलाइज हो गई एक ज़माने में।
अच्छा। ओह।
तो हमारे परदादा जी, दादाजी, इन लोगों के साथ आप जानते हो काफ़ी बड़ी टीम होती थी और काफ़ी काम ये लोग करते थे और सबका ध्यान रखते थे, तभी काम कर पाते थे।
हम्म। हम्म। जी।
इन लोगों ने हमेशा लोगों के लिए सोचा है। वही चीज़ हमारे फादर में थी।
हम्म।
हमारे फादर रामगढ़ रहते थे, उन्होंने भी काफ़ी कुछ समाज के लिए किया।
हम्म। हम्म।
जहाँ भी समाज को ज़रूरत पड़ी वो हमेशा खड़े रहे।
जी।
और मेरी मदर भी वैसी ही हैं, आज वो औरों की मदद करने पे बहुत विश्वास करती हैं।
जी।
और जब मैं अपने नानी घर भी जाता हूँ, वहाँ पे भी मैं वही देखता हूँ कि गरीबों को खाना खिलाना, भिखमंगों को देना या जो भी ज़रूरतमंद है उसकी मदद करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब पूरा परिवार ही ऐसा था तो मैं कैसे बच सकता था।
हम्म।
मैंने भी वही किया जो परिवार ने सिखाया।
हम्म।
आज मेरी भी चेष्टा रहती है कि समय-समय पे लोगों के काम आ सकूं।
हम्म।
कोरोना काल पे मैंने देखा लोगों की नौकरियां छूट गई, लोग एक तरह से मतलब ये बोलोगे बेबस हो गए अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी चलाने में।
हम्म। जी। हम्म।
मैंने जो सबसे बड़ा उस समय काम किया, मैंने राशन, मैंने पाँच-पाँच किलो के गेहूं, अनाज, आटा, यहाँ तक कि दाल, चावल, सब्जियां, आलू, ये सब का पैकेज बना बना के उन्हें दिया कि आपके घर का दस दिन का राशन मैं आपको दे रहा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरह के पैकेट्स हमने काफ़ी वितरण किए।
जी।
साथ ही साथ हमने कई जगह खाने के स्टॉल लगाए जिसमें कि लोगों को खाना फ्री में दिया गया।
हम्म।
प्लस उस दौरान हमने काफ़ी जगह छोटे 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 जो हमसे बन पड़ा हम करते गए।
जी।
काफ़ी लोगों में लोगों का इसमें सहयोग भी रहा, हमारे साथ हमारी टीम रही। आप देखोगे काफ़ी रांची में इस तरह के काम हुए हैं जिसमें से मैंने कुछ ही पार्ट किया है, मेरे से ज़्यादा करने वाले भी यहाँ काफ़ी लोग हैं।
जी। सर अगर आपका पर्यावरण संरक्षण को लेकर के बात करें तो अभी तक आपने जितना भी काम किया है, चाहे वो सेप्टिक टैंक्स बनवाना हो या फिर आयुर्वेदिक मेडिसिन का इम्पोर्टेंस बताना और ट्रेनिंग कैंपेन्स वगैरह, तो सर आगे का आपका विजन क्या है?
देखिए, मैं यही जानता हूँ कि आदमी में जब तक जागरूकता नहीं आएगी तब तक कुछ नहीं हो सकता। मेरी चेष्टा है कि मैं लोगों को जागरूक करूँ। देखिए, पर्यावरण बोलने से नहीं होता, समझने से होता है। हम जहाँ रहते हैं वही पर्यावरण है। हमारे आसपास जो चीज़ें हैं, हमारी जल की ज़रूरत, हमारी वायु की ज़रूरत या हमारी जो भी ज़रूरतें हैं, तो जहाँ हम रहते हैं अगर उस जगह को हम साफ़ सुथरा नहीं रखेंगे, उसके बारे में नहीं सोचेंगे, वहाँ गंदगी नहीं फैलाएंगे, तभी हम पर्यावरण के बारे में सोचते हैं। मेरा सबसे ज़्यादा मानना है कि लोगों में एक डिसिप्लिन आना चाहिए।
हम्म।
लोगों ने ये समझना चाहिए कि क्या करने से हमें क्या नुकसान हो रहा है।
जी।
आज हम बात लेने जाते हैं, नहाने जाते हैं, बड़े बड़े सावर लगा दिए लोगों ने।
हम्म।
हम रांची शहर की या बड़े शहरों की बात करते हैं जहाँ लोगों के नल खुले रहते हैं, पानी बहते रहता है, लोगों को परवाह नहीं है, क्योंकि उसे लगता है पानी फ्री में आ रहा है, इसका कोई पैसा नहीं लग रहा है, सरकारी पाइपलाइन से आ रहा है, अपार्टमेंट्स में अपार्टमेंट वाले सप्लाई दे रहे, भाई कहीं किसने क्या बोरिंग है, पंप करके टंकी भर रखा है, चिंता नहीं है, फिर भर लेंगे।
जी। हम्म।
तो ये वेस्टेज है, लोग ध्यान नहीं देते। तो मेरी सोच है कि सबसे पहले सोच बदलने की ज़रूरत है।
हम्म।
हमें ये सोचना चाहिए कि ये सब नेचुरल रिसोर्सेज धीरे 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 परेशानी में बदल रहे हैं। आज क्या हो रहा, इस गर्मी में रांची में इतनी तकलीफ़ें हुई पानी को लेके, हर न्यूज़पेपर में हर जगह लोग पानी के लिए बहुत तकलीफ़ पा रहे थे, हर न्यूज़पेपर में ये आर्टिकल आपको दिख रहे थे। इसका कारण क्या है? मेरे को लगता है इसका कारण हम ही लोग हैं। हम लोगों ने इतनी बुरी तरह बर्बादी की है कि आज हम तकलीफ़ में हैं।
जी। सर हम जब हम कंजर्वेशन की बात करते हैं तो <clears throat> एनर्जी की बात आती है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज और non renewable sources of energy. तो सर अगर हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी की बात करें तो उसमें एक बहुत बड़ा सोर्स है हमारा सन, जो सोलर पैनल है सर, उसका क्या इम्पोर्टेंस है अगर हम पर्यावरण संरक्षण को लेकर के बात करें?
देखिए, सोलर एनर्जी धीरे धीरे प्रचलित हो रही है।
हम्म।
आज सोलर एनर्जी को यूज़ करते हुए हमें करीब करीब 35 टू 40 इयर्स हो गए।
हम्म।
सोलर पैनल्स जो बने,
जी।
अब वो इस पैमाने के बन गए कि अब हम उसको डोमेस्टिक यूज़ ले सकते हैं।
हम्म।
अब किसी भी टेरेस पे, किसी भी छत पे सोलर पैनल लगा के आराम से इलेक्ट्रिक जनरेट की जा सकती है।
हम्म।
अब तो ये सुविधा भी आ गई कि सरकार अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा इलेक्ट्रिक यूज़ मतलब प्रोड्यूस कर रहे हो तो इलेक्ट्रिक खरीद भी रही है आपसे, आपको उसके पैसे मिल रहे हैं, आप अपने घर की भी बिजली जला लो, प्लस आपकी वो इनकम का भी स्रोत हो जाता है, प्लस इसमें सब्सिडीज़ हैं।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
और सबसे बड़ा फ़ायदा, अगर आप सोलर पैनल यूज़ कर रहे हो, कोई पॉल्यूशन नहीं है, कहीं कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।
हम्म।
आपके घर के ऊपर जो पैनल लगते हैं वो तरह एक तरह से आपकी छत जो तपती थी वो तपना बंद हो जाती है।
हम्म।
और इसमें बहुत विशेष कोई खर्चा भी नहीं है। मेरे को लगता है कि हर घर में, हर इंडस्ट्री में, हर जगह सोलर पैनल ज़रूर लगने चाहिए।
हम्म।
और हर तरह के पैनल आ रहे, गीज़र के पैनल आ रहे, लाइट्स के लिए पैनल आ रहे। यहाँ तक कि मैं आपको बताऊँ, आजकल जो सरकारी पानी की टंकियाँ लग रही है गांव में, जहाँ बोरिंग हो रही, वो सोलर पैनल लगा दे रहे हैं, मोटर अपने आप चलता है, अपने आप वो टंकियाँ भरती है।
हम्म। जी। हम्म।
तो आप सोचो, कोई बिजली की खपत नहीं, कोई मेंटेनेंस नहीं, सोलर लाइट, सोलर पोल्स लग रहे, जगह जगह हम बिजली के खंभे लगा रहे, उसमें एक सोलर पैनल है और सोलर पैनल से वो बैटरी चार्ज हो रही और ऑटोमेटिकली शाम होने के बाद सब सेंसर्ड है, सब सेंसर से ही लाइट जल जा रही, आपको कुछ देखना ही नहीं पड़ रहा।
जी। हम्म।
तो अगर इसे भरपूर यूज़ किया जाए तो कोई इसमें तकलीफ़ नहीं है, बल्कि ये बहुत ही अच्छा पर्यावरण के लिए है और बहुत ही सेफ़ है।
जी। हम्म। हम्म। सर अगर हम बात करें क्योंकि जो झारखंड राज्य है वो जंगलों का राज्य कहा जाता है और गाँव में सर फिर भी लोगों में इतनी जागरूकता है कि वो अ, पर्यावरण के लिए काम करते हैं, बट शहरों में सर एनर्जी का यूजेज ज़्यादा है, पर उसको वापस करने का हमारे पास कोई सोर्स नहीं है। अगर हम जंगलों की भी बात करें तो शहर में नहीं है, पर वहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है सिटी फॉरेस्ट का, जहाँ पर कि हम अपने घरों के आसपास जो है वो अ, पेड़ पौधे लगा सकते हैं, जहाँ पर कि मधुमक्खियाँ, तितलियाँ, एक छोटा सा इकोसिस्टम जो है वो डेवलप कर सके। सर इससे कितनी इफ़ेक्ट पड़ता है पर्यावरण पर?
छोटी छोटी चीज़ें ही बड़ी बनती है।
हम्म। जी।
जिस तरह आपने बोला एक छोटा सा हम जगह बना लें, तो ये अगर हर जगह छोटी छोटी जगह बन जाएगी शहरों में ही, तो ये अपने आप में बड़ा रूप ले लेगी।
हम्म। हम्म। जी।
तो मेरे को लगता है करना चाहिए और ये बहुत अच्छा प्रयास होगा।
हम्म। जी।
आपने काफ़ी अच्छा बताया है इसके बारे में।
जी। और सर एक एक और कॉन्सेप्ट आता है, जब हम शहरों में बात करते हैं कि हम वापस नहीं कर पाते हैं प्रकृति को, तो एक किचन गार्डन का भी कॉन्सेप्ट आता है, जहाँ पर कि हम अपने किचन वेस्ट का भी यूज़ करके अ, घर में ही जितना सब्जी का इस्तेमाल हो रहा है कम से कम वो उगा पाएँ। क्योंकि अ, अगर हम अ, अगर हम सिर्फ ऑर्गेनिक फूड की अगर बात करें तो वो भी रहता है कि फर्टिलाइज़र्स बहुत यूज़ हो रहे हैं, तो हमें ऐसा खाना चाहिए जिसमें कि नहीं फर्टिलाइज़र्स यूज़ हो। तो हम अपने लिए भी किचन गार्डन का एक कर सकते हैं सर, उस पर आपका क्या टेक है?
देखिए, आजकल ये चीज़ें आम होती जा रही है।
जी।
अब तो ये हो गया कि आप एक प्लास्टिक के छोटे से डब्बे में भी या वाटर से भी आप देखोगे एक नई टेक्नोलॉजी आई है कि आप बीज को सो कर दो, एक मिनरल वाटर के बॉटल को काट दो और उसी में आप धनिया, पुदीना जैसी छोटी चीज़ों को आराम से लगा सकते हो और आपके खाने भर की ज़रूरत तो आराम से पूरा कर सकती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
घर के कोई छोटे से किनारे में भी वो चीज़ें हो सकती है। जहाँ तक घर में चीज़ें उगाने की बात है तो भाई सारी चीज़ें तो नहीं उगाई जा सकती, बट छोटी मोटी चीज़ें ज़रूर हम उगा सकते हैं और करना भी चाहिए, क्योंकि अपने हाथ की चीज़ों को उगा के खाने का जो मज़ा है वो बाज़ार से ख़रीद के खाने में तो नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो हर आदमी को ये प्रयास ज़रूर करना चाहिए।
जी। सर, अगर आपके समाज सेवी होने पर बात करें तो आपके इंस्पिरेशन कौन है?
देखिए, मेरे इंस्पिरेशन तो मेरे फादर मदर ही हैं।
हम्म।
मैंने उन्होंने मैंने उनको शुरू से लोगों की मदद करते हुए देखा है।
हम्म।
ज़रूरतमंद को सामान देना, ज़रूरतमंद को मतलब पूरी पूरी मतलब संतुष्ट करके भेजना, ये उनके nature में शुरू से रहा।
हम्म।
मेरे फादर के सामने कोई आके अगर रो देता था तो हम लोग बोलते थे, पापा आप इतने दयालु क्यों हैं?
हम्म।
वो उसके नकली आंसू भी हो सकते हैं।
हम्म।
पर मेरे फादर हमेशा ये बोलते थे, वो तकलीफ़ में तब मेरे पास आया है, नहीं तो उसके पास बहुत जगह थी जाने के लिए।
हम्म।
तो कोई आपके पास आता है तो आपको ज़रूर उसकी मदद करनी चाहिए, ये मेरी सोच है।
जी। सर, जो हम हमेशा से बात करते थे कि जलवायु परिवर्तन होने वाला है, वो अब एक्चुअल में हो चुका है। सर, ऐसे कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो हम ले सकते हैं कि हम अपने आने वाली जनरेशन के लिए एक बेटर अर्थ छोड़ करके जाएं?
सबसे पहले तो हमें जो भी नेचुरल रिसोर्सेस हैं उसका मिसयूज़ रोकना चाहिए।
हम्म। जी।
जिस तरह आपने बोला कि अगल बगल की जगह हम पैदल चल जाएं, साइकिल से चल जाएं, ईंधन की बचत करें, घर में पौधे लगाएं, पर्यावरण को अच्छा करने के लिए गंदगी ना फैलाएं, वायु, जल, ये सबको दूषित ना करें,
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आज क्या हो रहा है, धीरे धीरे सब चीज़ें डिटोरिएट कर रही है।
हम्म।
पर्यावरण, जल, हवा, यहाँ तक कि मैं ये भी बोलूँगा इतनी गंदगी फैल रही है जिससे बीमारियाँ काफ़ी कुछ
हम्म। हम्म।
धीरे धीरे जो हमारा खान पान है वो भी ख़राब होते जा रहा है।
हम्म।
हम फास्ट फूड, बाकी जो चीज़ें हैं उसकी तरफ काफ़ी झुकाव अब दिखा रहे हैं। इन चीज़ों को हमें तुरंत मतलब रोकना चाहिए, पाबंदी करनी चाहिए, बच्चों को समझाना चाहिए और इन चीज़ों को दूषित नहीं करने के जितने भी उपाय हैं पर्यावरण को बचाने के, ये चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें सबको मालूम है, ऐसा कोई नहीं है जिसे नहीं मालूम, वो सारे उपाय करने चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। सर, आप मॉनिटरी बेनिफिट्स के बारे में बता रहे थे कि सोलर पैनल लगाने से या फिर रेन वाटर हार्वेस्टिंग करने से क्या-क्या आपको मॉनेटरी बेनिफिट्स हो सकते हैं। मुझे लगता है कि ये एक बहुत अच्छा तरीका है जिससे कि हम लोगों को मोटिवेट कर सकते हैं पर्यावरण संरक्षण के लिए। तो सर, उसके बारे में अगर आप थोड़ी जानकारी देना चाहें तो।
देखिए, पानी उसके बिना जीवन नहीं है।
हम्म।
जब गर्मी आती है और जब आपको पानी नहीं मिलता तो आप सोचो आपको पानी खरीदने का क्या कॉस्ट रहेगा।
जी। हम्म। हम्म।
और एक रेन वाटर हार्वेस्टिंग करने से अगर आपके घर में गर्मी भर अगर पानी मिल जाए तो आपकी कितनी बड़ी सेविंग है।
हम्म। हम्म।
प्लस टैक्स के पैसे आपको अलग बच रहे।
जी।
दूसरी बात, जैसे अपने बात करते हैं और भी सेविंग्स की, आज सोलर पैनल है जो पर्यावरण के लिए काफ़ी बड़ा बेनिफिट देता है।
हम्म। हम्म। जी। तो हम्म, वहाँ से भी इलेक्ट्रिसिटी बिल बच रहा है।
बिजली बिजली बिल आज हाँ, काफ़ी काफ़ी इलेक्ट्रिसिटी बिल आप बचा सकते हो।
जी। से
है, हर जगह देखिए बचत के काफ़ी सारे उपाय हैं।
हम्म। सर, आपकी जो एकल आरोग्य के बारे में बता रहे थे कि वो प्राइमरी एजुकेशन पे भी फोकस करती है बच्चों के, सो उस बारे में जानना चाहेंगे।
देखिए, गाँव में जो छोटे बच्चे होते हैं वो दूर स्कूलों में नहीं जा पाते।
हम्म। जी।
एक एज होने के बाद जब वो थोड़ा ट्रैवल कर पाते हैं, साइकिल चला पाते हैं, तभी वो दूर जा पाते हैं। तो हम लोग गांव में एक शिक्षित लड़के को या कोई भी मैडम को इस चीज़ के लिए प्रोत्साहित करते हैं और उसे प्राइमरी एजुकेशन की सभी चीज़ें मुहैया कराते हैं और कोशिश करते हैं कि वो डेली एक घंटा बच्चों को शाम को या सुबह जैसा टाइम उस गांव में निर्धारित होता हो उसे पढ़ाए।
हम्म। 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 जी।
और गांव के जो भी 10, 15, 20 बच्चे जो छोटे हैं वो आए और अल्फ़ाबेट्स, मात्राएं, जो बेसिक ज्ञान है कम से कम उतना प्राप्त करें।
जी सर।
अगर वो उतना सीख लेंगे तो आगे उनकी स्कूल जाने की हिम्मत हो जाएगी। नहीं तो मान लीजिए जब उनकी एक एज होती है स्कूल जाने की और उस समय वो स्कूल जाते हैं और जब बाकी बच्चों को अपने से काफ़ी आगे पाते हैं तो उनकी हिम्मत टूट जाती है।
हम्म। जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। आज आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा। आपके इतने अच्छे काम के लिए मैं आपको बहुत सारी शुभकामनाएं देती हूँ। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलूंगी आपको nayidishayein की अगली कड़ी में। तब तक के लिए जोहार।
जोहार।